साथियों नमस्कार, CG JOB EDUCATION में आप सभी का स्वागत है। साथियों, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती 2024 में तैंतीस हजार पदों पर भर्ती आएँगी, जिसके लिए आज शिक्षा मंत्री ने बड़ी घोषणा कर दी है। साथियों, क्या CGTET शिक्षक भर्ती के पहले फिर से होगा? क्योंकि 2022 में CGTET आयोजित की गई है, उसके बाद अभी तक CGTET की परीक्षा नहीं हुई है, डेढ़ से दो साल हो चुके हैं। क्या 2024 में CGTET की परीक्षा फिर से आयोजित होंगी? ऐसे हजारों साथियों का सवाल है जो कि इस साल फाइनल ईयर में है और CGTET के नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं। देखिए साथियों, इसके पहले दो भर्ती में अर्थात 2019 की भर्ती के पहले CGTET आयोजित की गई थी, 2023 की भर्ती के पहले भी CGTET आयोजित की गई थी, लेकिन आयोजित तभी होती है जब मांग की जाती है। क्योंकि इस बार डेढ़ से दो साल होने को है और अभी तक CGTET नहीं आया। ऐसे में व्यापम का ये बनता ही है कि व्यापम द्वारा अब CGTET की परीक्षा आयोजित किया जाना चाहिए। अ, जैसा कि प्राप्त जानकारी के आधार पर जो है, अ, लोकसभा चुनाव के पहले नोटिफिकेशन आना है शिक्षक भर्ती का, तो ऐसे में अब CGTET को भी आ जाना चाहिए। CGTET 2024 का नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। आपको, हमको, हम सबको मिल करके CGTET 2024 के लिए उन फाइनल ईयर वाले साथियों के लिए भी एक बार ज्ञापन जरूर दिया जाना चाहिए ताकि उनका भी नोटिफिकेशन आ सके CGTET और शिक्षक भर्ती। देखिए, मैं ये नहीं कहता कि लेट लतीफ़ी हो, आप CGTET और शिक्षक भर्ती दोनों को पैरेलल ले सकते हो एक सप्ताह के आगे पीछे। ऐसे में क्या होगा, जैसे आज CGTET का रिजल्ट आया, फिर एक सप्ताह बाद जो है शिक्षक भर्ती का रिजल्ट आप दे सकते हो। एग्जाम भी संडे, नेक्स्ट संडे, इस तरह से आप एग्जाम दे सकते हो और रिजल्ट भी आ जाए। इस तरह से जो है शासन को सोचना चाहिए, व्यापम को सोचना चाहिए और जल्द से जल्द जो है CGTET 2024 का नोटिफिकेशन भी जारी करना चाहिए, क्योंकि हजारों साथी हैं जो कि CGTET का इंतजार कर रहे हैं, सामने शिक्षक भर्ती है। ऐसे में CGTET उनके लिए अंतिम CGTET होगा, उसके बाद भर्ती आ जाएगी। और इसलिए भी ये जरूरी हो जाता है क्योंकि हजारों भविष्य जब किसी परीक्षा से जुड़ा हो तो वह उनके भविष्य की सबसे बड़ी एक कहना चाहिए सफलता या एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी साबित होती है। ऐसे में CGTET आना चाहिए और जरूर आना चाहिए साथियों। आपको मिल करके प्रयास करना होगा, शासन को ज्ञापन देना होगा, प्रशासन शिक्षा मंत्री को ज्ञापन देना होगा, व्यापम पर भी आप ज्ञापन देने की कोशिश करें, एससीईआरटी को भी आप ज्ञापन दीजिए ताकि, अ, शिक्षक भर्ती के पहले CGTET आए। मैं यही कहूंगा, ज़्यादा बात नहीं करूंगा। बड़ी खुशखबरी है, सबको बहुत बहुत बधाई। छत्तीसगढ़ में बहुत जल्दी शिक्षक भर्ती देखने को मिलेंगी, बड़ी संख्या में शिक्षक भर्ती आप सबको देखने को मिलेंगी। जय हिंद।